कभी कभी घर पे ऐसे मेहमान आते हैं जिन्हें आप छोले के साथ खिलाना चाहें भटूरे और वो खाना चाहें naan तो आप ना हो परेशान, छोलों के साथ बनाएँ भटूरा naan. हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है smile with taste पर, जहाँ पे अगेन हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही स्पेशल रेसिपी, बनाने में आसान और खाने में स्वादिष्ट। इस थाली को बनाने के लिए यहाँ पे हमने 200 ग्राम छोले लिए हैं और इन छोलों को हमने रात को ही भिगो के रख दिया था। और अब हम छोलों का तीन गुना पानी डाल के और इसमें हम डाल रहे हैं दो हड़ जो पाचन के लिए बहुत अच्छी होती हैं। यहाँ पे हम डाल रहे हैं एक छोटा सा पीस अदरक का, जिसे हम बारीक ग्रेट करके डालेंगे। और यहाँ पे हम डालने वाले हैं पौन चम्मच करीब हमने यहाँ सफ़ेद नमक डाला है, आधी चम्मच काला नमक और आधी चम्मच यहाँ पे हम डाल रहे हैं कश्मीरी लाल मिर्च। और कुकर को हम बंद करके रखेंगे गैस पे दो सीटी हाई फ्लेम पे हम लेंगे और उसके बाद हम 20 मिनट इसे रखने वाले हैं लो फ्लेम पर। चलिए इतने इसके मसाले की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने चॉपर में ली है दो हरी मिर्च, अदरक का पीस, उसे मैंने बारीक काट लिया है। और यहाँ पे हमने 10 से 12 कली ली है लहसुन की। कढ़ाई में हम चढ़ा रहे हैं तेल। यहाँ पे मैंने सरसों का तेल लिया है, आप कोई भी वेजिटेबल ऑयल ले सकते हैं। इसमें हम डाला है आधी चम्मच जीरा और यहाँ पे हम डाली है बड़ी इलायची, दो तेज़पात के पत्ते, दो साबुत लाल मिर्च और जो हमने अदरक मिर्च और लहसुन का पेस्ट बनाया है बारीक चॉप करके वो हम यहाँ डाल देंगे। चार टमाटर ले रहे हैं पेस्ट बनाने के लिए। यहाँ पे हमने डाली है हींग और यहाँ पे हम डाल रहे हैं दो चम्मच धनिया पाउडर और यहाँ पे अब हम डालने वाले हैं करीब आधी चम्मच लाल मिर्च। हमने यहाँ हरी मिर्च भी डाली है तो लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। चलिए सभी मसाले को हम हाथ के हाथ भूनते जा रहे हैं। गैस हमारी स्लो फ्लेम पर है। हमने यहाँ पर टमाटर का पेस्ट बना लिया था, उसे भी हमने यहाँ पे ऐड कर दिया है। तेल गर्म होने के बाद हमने गैस को स्लो फ्लेम पे कर दिया था और स्लो फ्लेम पर ही हमने सारे मसाले भुने हैं। यहाँ पे हमने डाला है करीब आधी चम्मच सफ़ेद नमक और हमारे कुकर में भी सीटी आ गई थी और हमारे छोले अच्छे से गल गए हैं। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारे छोले सॉफ्ट हो चुके हैं। चलिए छोलों के लिए एक चटपटा तीखा मसाला बनकर तैयार है। अब हम इसे ऐड करने वाले हैं हमारे छोलों के साथ। ऐड करने के बाद हम इसे ढक के रख देंगे करीब पाँच मिनट के लिए स्लो टू मीडियम फ्लेम पे। हमने टमाटर के पेस्ट को इसमें डाल दिया और अच्छे से एक बार चला दिया है और हमारे कुकर को हमने बंद करके पाँच मिनट के लिए रख दिया था। और पाँच मिनट बाद हम यहाँ पे थोड़े से छोले फोड़ लेंगे। करीब वन फोर्थ पार्ट छोलों का यहाँ पे मैं अच्छे से मैश करने वाली हूँ। और छोलों को अच्छे से मैश करने के बाद अब यहाँ पे हम मिलाने वाले हैं करीब आधी से पौन चम्मच चना मसाला और यहाँ पे हम ले रहे हैं एक चौथाई चम्मच अमचूर पाउडर और एक चौथाई चम्मच ही यहाँ पे हमने लिया है गरम मसाला। और अच्छे से मिक्स करके हम अगेन इसे पाँच मिनट के लिए ढक के रख रहे हैं। chole bhature naan के साथ सर्व करने के लिए यहाँ पे हमने दो बारीक चॉप करके प्याज ली हैं, छोटे छोटे पनीर के हमने पीसेस लिए हैं और इसमें हम मिला रहे हैं सफ़ेद नमक करीब आधी चम्मच, एक चौथाई चम्मच काला नमक, एक चौथाई चम्मच यहाँ पे हमने ली है लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच यहाँ पे हमने लिया है गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच करीब यहाँ पे हम ले रहे हैं चाट मसाला और हमने लिया है एक चम्मच नींबू का रस। इन्हें करेंगे अच्छे से मिक्स और एक टेस्टी सा सैलेड हमारा तैयार है। चलिए हमारे छोले भी बनकर तैयार हैं और यहाँ पे अब हम डाल रहे हैं एक चम्मच घी। घी ज़रूर डालिएगा लास्ट में एक चम्मच, इससे बहुत अच्छा टेस्ट और कलर आता है छोलों में। और गैस को हमने कर दिया है बंद। अब हम चलेंगे भटूरा naan बनाने की तरफ। भटूरे का आटा हम बिल्कुल वैसे ही मांडेंगे जैसे हम नॉर्मल भटूरे का मांडते हैं और उसकी रेसिपी हमने आपके साथ शेयर करी है, लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आटा हमारा एकदम तैयार है। एक बार हम इसे इस तरह से हाथ से मल के सेट कर रहे हैं अच्छे से। भटूरा बनाने के लिए हमने एक पोर्शन ले लिया है, एक लोई हमने तोड़ ली है और ना ही ज़्यादा से पतला बेलेंगे, ज़्यादा ना ही हम इसे मोटा बेलेंगे। और हमारा भटूरा बेल के तैयार है। और हमने गैस पे तेल रख दिया था गर्म होने के लिए और जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा तो हम उसे कर देंगे बिल्कुल स्लो फ्लेम पे। फ्रेंड्स, जब नॉर्मली कोई भटूरा बनाते हैं तो इस तरह से फुलकर और हमारा प्रॉपर लाल हो जाता है, कुछ इस तरह से हमारा भटूरा बनकर आता है। लेकिन क्योंकि यहाँ पे हम बनाने वाले हैं भटूरा naan, तो जब आपका तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो गैस को बिल्कुल स्लो फ्लेम पे करके दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा और उसके बाद आपको डालना है अपना भटूरा और वो कुछ इस तरह से जब होगा, आपको उसे फुली डन नहीं करना है, बस जब वो दोनों साइड से अच्छे से फूल जाएगा तो आपको उसे गैस पे से उतार लेना है और सभी भटूरों को इसी तरह से उतार के आपको रख लेना है। इन्हें आप कभी भी इसी तरह से उतार के रख सकते हैं दो से तीन घंटे पहले आराम से। और घर में गेस्ट आने वाले हों या फैमिली में आपको किसी को खाना सर्व करना हो तो बस आपको तवा चढ़ाना है गैस पे, उसे तेज़ गर्म करने के बाद हल्का सा उसे हमें ग्रीस करना है जिससे फर्स्ट टाइम पे हमारा ये ना चिपके। उसके बाद हमें कोई भी ग्रीसिंग, कोई भी ऑयलिंग नहीं करनी है क्योंकि भटूरे ऑलरेडी अभी तेल में नहाकर आ रहे हैं। तो उनकी naan बनाने के लिए हमें कोई भी ग्रीसिंग की, ऑयलिंग की ज़रूरत नहीं है, जस्ट हमें उन्हें दबा दबा के स्लो फ्लेम पे अच्छे से सेक लेना है। बिलीव मी फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी लगते हैं क्रिस्पी भटूरा naan. आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। और बेस्ट पार्ट कि इनमें बिल्कुल भी तेल नहीं होता है। और लहसुन वाले छोले की रेसिपी भी बहुत टेस्टी है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। चलिए हमारे छोले और भटूरे बनकर तैयार हैं और इन्हें हम कर रहे हैं सर्व। हमने naan रख दी है प्लेट में, आप चाहें तो इन पे बटर भी लगा सकते हैं। और छोलों पे हम डाल रहे हैं थोड़ा सा हरा धनिया और सैलेड और अचार के साथ हम करने वाले हैं इसे सर्व। फ्रेंड्स, आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you.